हलो बच्चों, बच्चों आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है मैं आज आज आपको नाइन्थ चैप्टर मम्ता के कुशन आंसर समझा रही हूँ यदि आप मेरे चैनल पर पहली वार आए हैं तो चैनल को सब्सक्रेब और वीडियो को ज़रू लाइक कीजिए तो चलो मैं शुरू करती हूँ अभ्याद का फर्स कुशन देखिए प्रिशाद जी ने इटो के धेर में बिखरी हुई भारतिय शिल्प की भुवूती किसे कहा इसका उतर देखिए काशी के उतर में इस्तित धर्म चक्र बिहार, मौरे और गुप्त समराटो की कीर्ती का खंडर था इसे ही प्रिशाद जी ने इटो के धेर में बिखरी हुई भारतिय शिल्प की भुवूती कहा है अब सेगिंग गुशन देखिए सहनशा हुमायू के आदेश का किस प्रकार पालन हुआ वह सही था या गलत अपने विचार स्पस्ट कीजिए तो इसका उतर देखिए सहनशा हुमायू ने मुसीवत में ममता की जौपडी में आश्रे लिया था इसलिए उसकी जगे पक्का घर बनवा देने का आदेश दिया था हुमायू के बाद उसका बेटा अकवर सहनशा बना उसने उस जौपडी की जगे एक अस्ट कौणिये मंदिर बनवाया उस विशाल मंदिर में एक शिला लेक पर उसके निर्माता सहनशा अकवर और अपने पिता हुमायू का नाम अंकित करवाया पर उसमें ममता का कहीं भी नाम नहीं था यह बिल्कुल गलत था मेरे बिचार से इस तरह उसने ममता के साथ अन्याई किया अब थर्ड कुशन देखिए पाठ के आधार पर मुख्य पात्र ममता के बारे में लिखिए आपको यहाँ पर ममता की विशेषता लिखनी है कि ममता का सुभाव कैसा था उसके विचार क्या थे तो इसका उत्तर देखिए ममता एक विद्वा विद्वा मतला विडो ब्राहममन युपती थी वह लालची नहीं थी उसे इश्वर धर्म और हिंदू जाती पर पूरा भरोसा था इश्वर की इच्छा के बिरुद वेवार करना उसे पसंद नहीं था बह गीता का पाठ करती थी आती थी को आश्रे दे देना वह अपना धर्म समस्ती थी उसके उज्वल चरित्र और इसने पूर्ण ब्यवार के कारण वह आसपास के गावों की इश्टरियों में लोग प्रिये बन गई थी आप फोर्थ कुशन देखिए ममता कहानी के अंतिम बाक्य को हटा कर कहानी का अंत अपने अनुसार आपको अपने हिसाब से स्टॉरी का एंड लिखना है तो इसका उत्तर देखिए वहां एक अस्ट कॉण मंदिर बना और उस पर शिलालेख लगाया गया यह वहेस्तान है जहां किसी समय ममता नामक एक दयालू इस्तरी की जोपड़ी थी विपत्ति के समय उस महिला ने हुमायू को एक रात उस जोपड़ी में आश्रे दिया था हुमायू के पुत्र अकवर ने अपने पिता को आश्रे देने वाली दया कि उस देवी ममता की इस मरती में यह मंदिर बनवाया अब आप स्वाध है कि फर्स कुशन देखिए ममता को प्रत्येक लड़ने वाले सैन को ने ममता के पिता का वद किया था मतलब मारा था उसी घटना के कारण ममता को प्रत्येक लड़ने वाले सैनिक से नफरत थी अब दूसरा कुशन देखिए ममता की जोपड़ी में आश्रे मांगने कौन आया तो इसका उतर देखिए सहंशा हुमायू आश्रे मांगने के लि अम्ता ने ठके हारे हुमायू को रात में अपनी जोपडी में आश्य दिया था। उसकी उदार तके कारण ही हुमायू के प्राणों की रक्षा हुई थी। वहां से लोटते समय हुमायू ने अपने साथी मिर्जा को उस बिद्वा की जोपडी के स्थान पर नया घर बनवाने का आदेश दिया था। बरसो बाद जब हुमायू का पुत्र अकवर बाश्या बना तो उसे उस घटना का पता चला। उसे सोचा कि जिस जगे उसके पिता के प्राणों की रक्षा हुई थी। वहां एक इसमारक बनाना चाहिए। इस तरह पिता की याद में ममता की जोपडी की जगे अकवर ने 47 वर्षों के बाद अस्टकॉन मंदिर बनवाया। फोर्थ कुशन देखिए घोडे पर सवार होते हुए पतिक ने मिर्जा से क्या कहा। तो इसका उतर देखिए घोडे पर सवार होते ही पतिक ने मिर्जा से कहा कि उस इस्तरी को मैं कुछ नहीं दे सका। इस स्थान पर उसका पक्का घर बनवा देना क्योंकि मैंने विपत्ती में यहां विश्राम किया था वो ठहरे थे ना वहां पर इसलिए फिफ्त कुशन देखिए किस बात से पता चलता है कि ममता सब के सुख दुख की सह भागनी थी अब सेकंड बिट क्या है कि नीचे दिये गए वाक्यों को निर्देश के नुसार भिन भिन कालों में परिवर्तन कीजे इसमें आपको टेंस चेंज करने हैं सेंटेंस के जैसे कि पहला सेंटेंस है तेनाली रामम के बारे में अनेक कहानिया प्रचलित है इसे आपको भूत काल में पतला पास टेंस में चेंज करना है तो इसका उत्तर देख लीजिए तेनाली राम के बारे में अनेक कहानी ये प्रिचलित थी हो जाएगा पास्टेंस में हो जाएगा ऐसे सारे आंसर देख लीजिया सुब्य होने पर ही न अपने बेटे को साथ लेकर उध्यान में जाएगी ये फूचर टेंस है प्रिया का ग्रह कारे जल्दी समाप्त हो जाएगा फूर्थ है हर्ष ने आज उबास किया फिप्त है मनोज अक्सर जागता रहता है अब आप थर्ड बिट देखिए शब्दों के अर्थ देकर वाक्य में प्रयोग कीजिए दूहिता का मतलब होता है पुत्री डॉटर तो इसका सेंटेंस में आपको यूज करना है तो लिखो कि इंद्रा गांधी जवाला नेरू की दूहिता थी आप दूसरा सेंटेंस भी लिख सकते हो वेदना का मतलब होता है दर्ड या पीड़ा तो इसका sentence है कि मा के समझाने से मेरी वेदना दूर हो गई फिर next है उतकोच, उतकोच का मतलब ता रिश्पत या घूस इसका sentence है कि यह सोहन इमानदार है उसे नौकरी में कभी उतकोच नहीं लिया फोर्थ है जीन, जीन का मतलब ता पुराना तो इसका sentence देखिए गरीब लोग जीन वस्तर भी नहीं, जीन वस्तर भी पहन लेते हैं फिर next देखिए last आतताई, आतताई का मतलब होता है अत्यचारी तो इसका sentence देखिए आतताई, शान्ती और प्रेम की भाषा नहीं जानता आशे करती हूँ कि आपको सारे खुशना से समझ में आ गए होंगे, धर्नेवाद